नमस्कार दोस्तों, arallywood यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों चैनल पे पहली बार आए हैं, फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं तो यहाँ से सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि सभी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों इस वीडियो में आप जानेंगे जो बैंकों की जो हालत है वो बहुत ही ख़राब है और बैंकों की जो रेटिंग है और बैंक और NBFC की रेटिंग बहुत ही डाउन हो रही है। ठीक है, तो हम इसी से रिलेटेड हम आपको इस वीडियो में बताएंगे और आपके लिए क्या फ़ायदेमंद हो सकता है। ठीक है, ये आपके लिए भी नुकसानदायक है, बैंकों की रेटिंग या NBFC की रेटिंग कम हो रही है और ये बैंकों के लिए भी नुकसानदायक है। तो कैसे नुकसानदायक है आपके लिए और बैंक को कैसे नुकसानदायक है, हम इसी दोनों पॉइंट पे डिस्कस करेंगे। और दूसरा, ये किस कारण से रेटिंग डाउन हुई है वो भी हम डिस्कशन करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है और बहुत ही पावरफुल जानकारी आपको मिलने जा रही है जो आपको कहीं भी नहीं मिलेगा, वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो वीडियो में बने रहिए। वीडियो 4 से 5 मिनट का हो सकता है, लेकिन जानकारी आपको सॉलिड मिलेगी और आपको संतुष्टि पूर्ण रूप से मिलेगा ये जानकारी सुन के। ठीक है दोस्तों, चलो वीडियो कुछ सब्सक्राइब कर लीजिए यहाँ से और बेल आइकन प्रेस कर देना। बताना स्टार्ट करते हैं आपको। ठीक है, तो सबसे पहले आप ये देखिए, जो हमने आपको अपने कुछ एक वीडियोस में हमने बताया हुआ था Moody's के बारे में। Moody's आपको मालूम है ना, जो रेटिंग एजेंसी है, क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है बैंक और NBFC का। सो हमने आपको Moody's के बारे में बताया हुआ था, जो इन्होंने किस तरह जो एक रिपोर्ट आई थी moratorium extension के टाइम पे, वो अलका अम्ब्रेसू एक क्रेडिट ऑफिसर हैं, उन्होंने भी अपनी रिपोर्ट रखी थी जो moratorium extension 100% हो सकता होने वाला है। ठीक है, तो हमने उसी पे एनालिसिस किया हुआ था। ठीक है दोस्तों, ठीक है, अलका अम्ब्रेसू हैं जिन्होंने बताई थी, जो रिपोर्ट रखी थी जो moratorium extension होने वाला है। तो अब अच्छा, उसी Moody's ने भी अभी रेटिंग रिलीज़ किया हुआ है बैंकों का और NBFC के लिए भी अभी ये रिपोर्ट आ रही है। जो ये देखिए, गूगल पे जब आप सर्च करेंगे ना moratorium extension जैसे आप सर्च करोगे दोस्तों तो आपको यहाँ पे दिख जाएगा, यहाँ पे टॉप स्टोरी दिख रहा है, गूगल ने टॉप स्टोरी बना रखा है, तो ये शॉर्ट लिस्ट कर रखा है। यहाँ पे देखिए, आप ये देखेंगे, सो ये वाली कहाँ गया, ये वाली देखिए, लाइव मिंट का एक रिपोर्ट देखो आप। ठीक है, ये क्या बोल रहा है, RBI decision to extend loan moratorium credit negative for NBFC Moody's. ठीक है, यानी Moody's क्या बोल रहा है, जो RBI की जो डिसीजन है moratorium extension का, ठीक है, या moratorium का, इनसे NBFC की रेटिंग नेगेटिव हो रही है। ठीक है, नेगेटिव क्या बोल रहा है यहाँ पे, loan moratorium credit negative for, हाँ मीन्स NBFC company की जो रेटिंग है वो नेगेटिव में जा रही है, मतलब नेगेटिव, उनके लिए नेगेटिव खबर है, नकारात्मक खबर है, बुरी खबर है, इसका मतलब ये हुआ। ठीक है, दूसरी एक तो ये हो गई NBFC के लिए, दूसरी बैंक के लिए भी दोस्त, आप बैंक के लिए भी जान लो, बैंक के लिए कैसे, bank and NBFC begin talks of war extension of loan moratorium scheme, समझ रहे हो। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी एक CNBC ने भी क्या रखा है, जो extension of loan moratorium credit negative for NBFCs, ठीक है, ये भी बोल रही है, यानी लाइव मिंट भी बोल रहा है। ये लाइव मिंट किसका है, ये हिंदुस्तान टाइम्स का ग्रुप का है। दूसरा NBFC के बारे, सॉरी CNBC के बारे में तो आप जानते ही हो कितनी बड़ी प्लेटफॉर्म है, वो भी कितनी बड़ी कंपनी है, न्यूज़ एजेंट बिजनेस कंपनी है, ठीक है, बिजनेस न्यूज़ प्रोवाइड करती है आपको। सो ये देखिए, ये भी बोल रही है, रिपोर्ट छापा है इन्होंने Moody's के हवाले से, यानी Moody's बोल रहा है जो NBFC companies की जो रेटिंग है वो डाउन हो सकती है, नेगेटिव खबर है उनके लिए। सो कैसे है ये NBFC की जो कैपिटल डिपेंड करता है वो कलेक्शन पे डिपेंड करता है, यदि कलेक्शन ही नहीं आएगा, उनका कैपिटल ही डाउन हो जाएगा, ठीक है, तो उनके लिए तो बुरी खबर है ही। और ये रेटिंग एजेंसी भी यहाँ पे सिग्नल दे दी है जो उनकी रेटिंग प्रभावित हो सकती है। जब रेटिंग ही प्रभावित हो जाएगी, रेटिंग ही डाउन हो जाएगा, तो फिर जो है उनको आगे से क्रेडिट मिलना बैंक NBFC को भी दिक्कत हो जाएगी। तो जब उनको नहीं मिलेगा तो फिर आपको कहाँ से वो पैसे देगी, ठीक है। तो अब आगे हम आपको बताएंगे उसके रिगार्डिंग, ठीक है। अब देखिए, अब एक और हम आपको बता रहे हैं, एक मिनट आपको हम बताते हैं बैंक, अब बैंक का बताते हैं, NBFC का तो आपने देख लिया ना, अब बैंक, अच्छा अब बैंकों की रेटिंग देखिए। देखिए अब ये आप खुद प्रूफ देख लो। सबसे पहले आपको क्या करोगे, गूगल पे सर्च करना Moody's rating MOODY'S लगाना, रेटिंग डालने हैं, ठीक है ना। Moody's रेटिंग जब आप सर्च करोगे तो आपको दोस्त यहाँ पे दिख जाएगा ये सब आर्टिकल, और इसी में आपको क्या करने हैं, ये वाली देखो 3 आवर्स एगो दिख रहा है ना आपको आज का, ये Moody's downgrades long term issuer rating of 8 NBFC company, ठीक है, इसको भी आप देख सकते हो, NBFC के लिए बुरी खबर है। अब जो 11 गवर्नमेंट और प्राइवेट सेक्टर की टॉप बैंक हैं, ठीक है ना, अब बैंकों की रेटिंग देखो, बैंक की भी रेटिंग डाउन कर दी है Moody's ने। अब रेटिंग डाउन होने से बहुत नेगेटिव असर पड़ता है, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे Moody's ने 11 बैंकों की रेटिंग डाउन कर दी। अब कौन कौन से बैंक है इसमें जिनकी रेटिंग डाउन हुई है, ये कहता है CNBC बोल रही है, CNBC बोल रहा है, ठीक है। अब CNBC के बारे में तो आपको मालूम ही है। अब हम ये देखते हैं इनमें कौन कौन से बैंक है। ये देखो Moody's ने रेटिंग को डाउन कर दिया है। Moody's takes rating action on 11 Indian bank, downgrades SBI, Exim and HDFC bank. HDFC bank की भी रेटिंग को डाउन कर दी है, ठीक है। अब देखो रेटिंग डाउन होने से बहुत इनकी जो फ्यूचर की ग्रोथ है उस पर इम्पैक्ट पड़ता है। और रेटिंग डाउन होने का मतलब वही है, फ्यूचर की ग्रोथ आपकी कम होगी जब आपके पास फंड्स कम आएंगे, ठीक है। तो अब ये देखो यहाँ पे इन्होंने बताया हुआ है, SBI है, State Bank of India, HDFC, IndusInd Bank, Bank of Baroda, Punjab National Bank, Union Bank of India, Canara Bank, Bank of India, Central Bank of India, Indian Overseas Bank and Exim. Exim Bank क्या होता है दोस्तों? एग्जिम का EX का मतलब होता है एक्सपोर्ट और IM का होता है इंपोर्ट। तो एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैंक जो है इंडिया में उसको बोलते हैं एग्जिम बैंक, ठीक है। तो इनकी इन सभी की रेटिंग Moody's ने कम कर दी है। यहाँ पे आप इसको पढ़ोगे तो ज़्यादा बताएंगे तो वीडियो लंबा हो जाएगा, फिर आप परेशान हो जाओगे। तो इस आर्टिकल को आप क्या कर सकते हो, इस आर्टिकल को आप पढ़ सकते हो और यहाँ पे देख सकते हो जो Moody's ने किसकी किसकी रेटिंग को डाउन, इंडसइंड बैंक का डाउनग्रेड दिखा रहा है आपको यहाँ पे, HDFC, SBI, Exim Bank, इनका भी रेटिंग डाउन है, ठीक है, जितनी पहले थी उनसे कम कर दी है। तो ये इसीलिए कम किया है दोस्त क्योंकि अभी आपको मालूम है moratorium extension सभी लोगों को मिल रहा है, ठीक है। Moratorium भी दिया गया, moratorium extension भी मिला, यानी जो यदि moratorium आपको मिल रहा है तो बैंक का पैसा आपके पास फंसा हुआ है, वो पैसा जो है आप बैंकों तक नहीं पहुंच पा रहा है। तो बैंकों तक जब नहीं पहुंच पा रहा है तो बैंकों के पास उतना फंड तो कम हो रहा है। एक सिंपल सा लैंग्वेज में समझो आप इसको, बैंकिंग लैंग्वेज में समझोगे तो नहीं आएगा समझ में, ठीक है। तो सिंपल सा लैंग्वेज में समझ लो, वो पैसा यानी कैश फ्लो जो है यहाँ पे कम हो रही है, ठीक है। तो अब वह इसीलिए इन्होंने आने वाले फ्यूचर टाइम पे अब इनका आपके ऊपर क्या असर पड़ रहा है और बैंक के ऊपर क्या असर पड़ेगा। देखो, जब बैंकों के पास कैश फ्लो कम होगा, बैंकों के पास कैश फंड्स कम आएंगे, तो बैंक जितना खुलकर पहले लोन देती थी आपको, प्री अप्रूव्ड ऑफर देती थी ना, प्री अप्रूव्ड ऑफर देती थी, क्रेडिट लिमिट इंक्रीज करती थी, तो उतनी फ्रीक्वेंटली उतनी आसानी से बैंक आपको लोन ऑफर नहीं देगी। जब लोन ऑफर नहीं देगी, प्री अप्रूव्ड ऑफर नहीं देगा, लोन नहीं देगा, तो फिर आपकी जो ज़रूरत है, यानी बिजनेस करते हो आप या आपको कोई ज़रूरत की चीज़ें करनी है, तो फिर उस पर निगेटिव असर पड़ेगा ही पड़ेगा। तो इसीलिए दोस्तों हमने बताया था, यदि आपको सख्त ज़रूरत है, बहुत ही हालत ख़राब है, लगता है आपके पास पैसे नहीं है, तभी moratorium लेना। यदि आपको नहीं लगता है जो moratorium नहीं लेना चाहिए, आपको पैसे के कैश फ्लो काफ़ी अच्छी है, तो आप moratorium मत लो। इनसे अभी आने वाले टाइम पे आपको लोन, यदि मान लो ये 10, 20, 50 हज़ार के चक्कर में आपको यहाँ पे 7-8 लाख रुपए, 10 लाख रुपए तक का भी यदि लगता है जो आपकी सैलरी के अकॉर्डिंग लोन मिल सकता है, तो आने वाले फेस्टिव सीजन आने वाला है, उस टाइम पे बैंक लोन देगी ही देगी। यदि आपने आपकी क्रेडिट अच्छी रहेगी तो रिपेमेंट आप करते रहोगे, तो नहीं करोगे तो फिर तो मिलने का चांस नहीं के बराबर ही है। तो यही हमने बताया, जो NBFC की हालत ख़राब, बैंकों की रेटिंग डाउन, NBFC की भी रेटिंग डाउन, तो जब रेटिंग ही डाउन हो गई, बैंकों के पास फंड्स की कमी हो रही है, तो आने वाले टाइम पे आपको आपके लिए लोन के लिए थोड़ी अच्छी खबर नहीं है, प्री अप्रूव्ड ऑफर मिलना कम हो जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।